स्वागत है दोस्तों आपका कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ बिहार सिपाही बहाली से भर्ती से एक नोटिस एक न्यूज़ आई है। जैसा कि पहले 2018 में ही सिपाही एवं फायरमैन के लिए फॉर्म फिलअप किया गया था और एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया था, लेकिन ऐन वक्त पे एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया गया। उसके बाद से कोई न्यूज़ नहीं आ रही थी, लेकिन यहाँ पे फिर से एक नई न्यूज़ आई है और वो न्यूज़ ये है कि नियुक्ति की प्रक्रिया में बदलाव को लेकर मंथन में जुटा है मुख्यालय। यानी कि एक बार फिर से नई सिरे से आवेदन जारी किया जाएगा इसके लिए, और जो पहले से जो फिलअप कर दिए हैं, पेमेंट कर चुके हैं, उनके लिए कुछ यहाँ पे छूट दिया जा रहा है कि उन्हें फिर से फॉर्म फिलअप नहीं करना होगा या फिर उन्हें कुछ और, लेकिन ये एक बात तय है कि उन्हें पैसा दोबारा नहीं लगेगा दोस्तों। तो देख लीजिए पूरा न्यूज़ क्या है, क्लियर कर देते हैं। सिपाही बहाली लिखित परीक्षा हो सकती है मेधा सूची का आधार। पहले सिपाही भर्ती के लिए क्या था कि शारीरिक परीक्षा के मेरिट पे ए, ए, मेधा सूची तैयार की जाती थी, लेकिन अब जो है कि फिजिकल तो पास कर जाएंगे, लेकिन जो मेरिट बनेगा वो लिखित परीक्षा के अनुसार आपका मेरिट तय होगा। तो पूरा न्यूज़ देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, पटना कार्यालय संवाददाता, सिपाही बहाली में मेरिट लिस्ट का आधार शारीरिक परीक्षा की जगह लिखित परीक्षा को बनाया जा सकता है। पहले भी इस तरह की व्यवस्था थी, लेकिन पिछले दिनों इसमें बदलाव किया गया था, जिसके बाद चयनित अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट लिखित परीक्षा की जगह शारीरिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर कर दी गई थी। इसके अलावा शारीरिक परीक्षा के मापदंडों में भी बदलाव हो सकता है। माना जा रहा है कि बदलाव के बाद बहाली प्रक्रिया अगले वर्ष ही शुरू हो पाएगी। जल्द बदलेगी बहाली प्रक्रिया। पुलिस मुख्यालय सिपाही बहाली की प्रक्रिया में बदलाव को लेकर मंथन कर रहा है। सूत्रों के मुताबिक कई बिंदुओं पर विचार किए जा रहे हैं। इसमें शारीरिक की जगह लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों को मेरिट लिस्ट का आधार बनाया जाना भी शामिल है। सिपाही पद पर बहाली के लिए दो परीक्षाएं होती हैं। सबसे पहले लिखित परीक्षा होती है, इसे सिर्फ पास करना होता है। इसके आधार पर शारीरिक परीक्षा की तीन स्पर्धाओं के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया जाता है। शारीरिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर ही मेरिट लिस्ट तैयार होती है और अंतिम रूप से अभ्यर्थियों का चयन सिपाही के पद पर होता है। लेकिन जो अब जो होगा उसमें आपका लिखित परीक्षा के आधार पर मेरिट तय होगा। यानी कि शारीरिक परीक्षा को तो आपको हर हाल में क्वालिफाई करना है, उसके बाद जब मेरिट बनेगा तो आपका जो लिखित परीक्षा में जितने अंक आएंगे उतना ही आपका बेहतर मेरिट में नाम आएगा।
तो वही चीज़ का ये न्यूज़ है और उसके बाद जैसे ही ये तय हो जाएगा तो फिर से नए सिरे से बहाली प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी और जो पहले जो फॉर्म फिलअप कर दिए हैं उन्हें दोबारा फॉर्म फिलअप करने का ज़रूरत नहीं होगा और जो छूट गए हैं वो भी फॉर्म फिलअप नए सिरे से कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे फिर लिखा हुआ है, शारीरिक परीक्षा के मापदंडों में भी बदलाव। प्रक्रिया में बदलाव के साथ ही शारीरिक परीक्षा के लिए तय मापदंडों को भी बदलने पर विचार किया जा रहा है। यह बदलाव कैसा और क्या होगा अभी यह तय नहीं है, लेकिन माना जा रहा है कि महिलाओं के लिए तय नियमों में थोड़ा बदलाव किया जा सकता है। यानी कि महिलाओं के लिए थोड़ा नियमों में बदलाव किया जा सकता है। अब ये ये तय नहीं है कि नियम कड़ा किए जाएंगे या फिर उन्हें ढील दी जाएंगी नियम में, लेकिन जहाँ तक अंदाज़ा लग रहा है इस बार महिलाओं के लिए नियम कड़े कर दिए जाएंगे। पहले का शारीरिक जो होता था उसमें देख लीजिए, पुरुषों को एक मील तो महिलाओं को एक किलोमीटर दौड़ना होता है। एक मील में मतलब 1.6 किलोमीटर होता है और जबकि महिलाओं के लिए एक किलोमीटर दौड़ना होता है। अभी पुरुषों को एक मील तो महिलाओं को एक किलोमीटर दौड़ना होता है। इसके लिए अधिकतम समय सीमा छः मिनट निर्धारित है। यदि कोई अभ्यर्थी पाँच मिनट से कम समय में दौड़ पूरी कर लेता है तो उसे पूरे पचास अंक मिलते हैं। वहीं पाँच मिनट चालीस सेकंड से अधिक और छः मिनट के बीच दूरी पूरी करने पर उसे न्यूनतम बीस अंक दिए जाते हैं। गोला फेंक और ऊंची कूद में भी दूरी के हिसाब से अंक निर्धारित है। पुरुषों को सोलह पाउंड और महिलाओं को बारह पाउंड का गोला फेंकना होता है। इसमें न्यूनतम नौ और अधिकतम पच्चीस अंक हैं। वहीं ऊंची कूद में पुरुषों को न्यूनतम चार और महिलाओं को तीन फीट ऊंचाई पार करनी, इसके लिए तेरह से पच्चीस अंक दिए जाते हैं। तो ये पहले का था, पहले जो शारीरिक परीक्षा का मेरिट तय होता था तो इस तरह से उन्हें अंक दे करके तय किया जाता था उनका मेरिट। लेकिन अब चूंकि फिजिकल को अब केवल क्वालिफाई कर दिया गया है, यानी कि अगर आपको हर जो मेजरमेंट है उतना आपको पूरा करना है तय समय में, तो अगर आप उसको तय कर लेते हैं तो आप क्वालिफाई कर जाते हैं फिजिकल में। उसके बाद देखा जाएगा जब मेरिट बनेगा तो देखा जाएगा कि आपकी लिखित परीक्षा में कितने नंबर आए थे, जिसका सबसे ज़्यादा नंबर आया होगा वो मेरिट की सूची में सबसे ऊपर में होगा। उसमें फिजिकल का कोई भी आपका फिजिकल से कोई भी मेरिट तय नहीं होगा। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है, तो कमेंट करके बताएं कि ये न्यूज़ आपको कैसे लगी। और इस तरह का और भी वीडियो आप चाहने के लिए अगर इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, ताकि कोई भी नया न्यूज़ आए तो उसका वीडियो अगर मैं अपलोड करूँ अपने चैनल पे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुँच सके दोस्तों। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।